था अमित शाह साहब ने कि जब स्पीच के मैं स्पीच में ही एंड में कहूँगा किस दिन इलेक्शन होगा। हम भी इंतज़ार करते रहे, मगर कोई घोषणा नहीं हुई। दाल में कुछ काला है।
इस वक्त अध्यक्ष RAVINDER RAINA हमारे साथ मौजूद हैं। इस वक्त अध्यक्ष साहब, DR FAROOQ ABDULLAH ने निशा-, निशाना साधा है कि बहुत सारी उम्मीदें थी कि गृह मंत्री जो है पार्लियामेंट से एक आगाज करेंगे जिसमें ये कहा जाएगा चुनावों को लेकर, Jammu Kashmir को लेकर, वो नहीं कहा। उन्होंने कहा उम्मीदों पर पानी फेर दिया है। आप किस तरह से देखते हैं?
चुनावों का फैसला चुनाव आयोग ने करना है, ना कि गृह मंत्री जी ने करना है। सरकार ने लोकसभा में जवाब दिया है कि जब भी इलेक्शन कमीशन फैसला करेगा इलेक्शन के लिए सरकार तैयार है और बतौर सियासी जमात हम भी तैयार हैं। मैं तो कहता हूं आज फैसला हो जाए Jammu Kashmir में असेंबली इलेक्शन का।
एक आखिरी सवाल आपसे, ईदगाह के पास जो हमला हुआ था, आतंकी हमला, जिसमें इंस्पेक्टर जो थे वो उन घायल हुए थे, आज उनकी जो है दिल्ली के अंदर हत्या हुई है।
देखिए, अमन, शांति, खुशहाली ये बहुत लाजमी है। पिछले 35-40 सालों में बड़े दुख, तकलीफ, परेशानियां हम लोगों ने Jammu Kashmir में झेली हैं। पुलिस के जवान हों, आम सिविलियन हों, आम लोग हों, बड़ी तकलीफ होती है जब किसी बेगुनाह की जान जाती है। ये इंसानी जिंदगियां बेशकीमती हैं। जिस तरीके से ये गोलियां, बम, ग्रेनेड चलते हैं और बेगुनाह लोगों का कत्ल हो रहा है, ये बड़ा गुनाह है, ये बंद होना चाहिए। वो मासूम बच्चे जो जिनके घर के बड़े इस गोलीबारी का शिकार होते हैं, उनसे पूछो कि दर्द तकलीफ क्या होती है।
उमर साहब, चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया बातचीत करने के लिए। तो आपने देखा कि अध्यक्ष RAVINDER RAINA इस वक्त हमारे साथ मौजूद थे और साफ जाहिर किया है कि कहीं ना कहीं वो दुख है और दर्द भी है और इसी के साथ साथ आने वाले समय में, अप्रोप्रिएट समय में जल्द Jammu Kashmir के अंदर जो है वो चुनाव करवाए जाएंगे। वीडियो जर्नलिस्ट दीपक जी के साथ Gulistan News से नमस्कार।